तो देखिए दोस्तों, मैंने बनाया है ये सांभर। ये टिफ़िन सांभर है जो कि saute Indian femous डिश है। बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है वहाँ के रेस्टोरेंट वगैरह में या फिर कैंटीन में ये बहुत ज़्यादा मिलता है। और इसकी स्पेशल बात ये है कि ये इडली के साथ सर्व किया जाता है। इडली के साथ तो सभी सांभर सर्व किए जाते हैं, लेकिन इसकी स्पेशल बात ये है कि ये मैंने बिना दाल और बिना सब्जियों के बनाया है। सिर्फ दो सब्जियों से ये बना है, बाकी तीसरी सब्जी इसमें नहीं गई है और ये बहुत टेस्टी और बहुत टेम्पटिंग बनकर रेडी हुआ है। तो जय श्री कृष्णा दोस्तों, मैं मोनिका अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। तो मैं आ गई हूँ किचन में एक और नई वीडियो के साथ। तो मैंने बना लिया है इडली। इडली की रेसिपी मैंने नहीं शूट की है क्योंकि मैं इडली पहले भी बना चुकी हूँ। तो मैं आप आज ना ये स्पेशल रेसिपी दूंगी आपको, ये tamatar sambhar की, जो कि बहुत टेस्टी लगता है। और इसकी स्पेशल बात ये है कि ये बिना दाल से बना हुआ है। दाल से हम अक्सर सांभर बनाते हैं, दाल और सब्जियों को मिक्स करके, लेकिन मैंने ये बिना दाल के बनाया है। आप एक बार इस तरीके से बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और मैं ना आपके साथ आज अपना जो busy routine होता है ना, सुबह का morning busy routine आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इधर सा, साथ में मैंने बच्चों को नहला धुला के रेडी भी कर दिया है। थोड़ा सा उनका काम बाकी रह गया तो मैं किचन में आ गई थी पहले कि पहले मैं उनके लिए लंच प्रिपेयर कर देती हूँ ताकि बाद में दिक्कत ना हो। तो मैं इधर मूंगफली की चटनी बनाने लगी हूँ। तो मैं आज उत्पम भी बना रही हूँ, उत्पम नहीं सॉरी, मैं डोसा बना रही हूँ, नीर डोसा। तो मैंने चटनी के लिए इसमें डाल दिया मूंगफली, थोड़ी हरी मिर्ची दो तीन और एक दो लहसुन की कलियाँ और थोड़ा सा कड़ी पत्ता। और ये देख रहे हैं पीछे से कि मैं वीडियो में आऊँ कि ना आऊँ, ये ऐसे ही मस्ती करती है। तो मैंने चटनी बनाकर रख ली है साइड में और अभी क्या करेंगे, इसको साइड में निकाल देंगे। और आपको पता है गाइस कि सुबह के टाइम तो इतनी भाग दौड़ होती है कि पता ही नहीं चलता कि काम कैसे करें और कैसे ना करें। मेरे साथ तो ऐसा ही होता है, कितना भी जल्दी जगो लेकिन फिर भी फिर भी थोड़ा बहुत लेट हो ही जाता है। ऐसी भागम भाग रहती है ना कि क्या बताएं। दोनों बच्चे, दोनों को रेडी करना है, दोनों को नहलाना धुलाना, और मेरी बेटी के थोड़े बाल भी बड़े हैं तो उसका बाल कंघी वगैरह भी करना, चोटी बनाना होता है, तो बहुत सारा काम हो जाता है सुबह के टाइम। समझ ही नहीं आता कि कैसे क्या करना है, बस भागम भाग लगी रहती है, इधर से ये करना है उधर से वो करना है, बहुत स्पीड से सुबह के टाइम तो। और सुबह का टाइम ना जाता भी बड़ा स्पीड से है। कौन कौन मेरी बात से एग्री करता है मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताएं। सबके साथ ऐसा होता है ना, हम चाहे कितना भी जल्दी जग जाए लेकिन फिर भी आ, हो थोड़ा सा लेट ही जाता है, कितना भी भागम भाग कर लो। तो मैंने बच्चों को आज टिफ़िन में सिंपली ये चटनी दे दी है मूंगफली की, और इनको दे दूँगी इडली, और दो दो इनके टिफ़िन में रख दूँगी मैं बिस्किट। थोड़ा सा मंचिंग के लिए ना बच्चों को चाहिए होता है कुछ अलग सा टेस्ट, तो ऐसे ही। और मेरे तो घर में ना साउथ इंडियन खाना बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है, बहुत पसंद किया जाता है। मेरे बच्चों को बहुत पसंद है, हर हस्बैंड को भी बहुत ज़्यादा पसंद है, और मुझे तो पसंद है ही।
तो बहुत ज़्यादा इनको अच्छा लगता है। फॉइल पेपर निकाल के दो दो इडलियाँ इसमें पैक कर दूँगी। मैंने थोड़ी ठंडी कर ली थी इडलियों को। मैं गर्म फॉइल पेपर में नहीं पैक करती हूँ, थोड़ा ठंडा हो जाता है ना तभी पैक करती हूँ। तो मैं दिखा रही थी आपको कि देखिए आप लोग भी खा लीजिए इडली। तो पहले बच्चों का टिफ़िन पैक कर दिया, उसके बाद मैं, क्योंकि बच्चे को ना लिक्विड चीज़ें मैं थोड़ा सा कम देती हूँ टिफ़िन में, बच्चे फिर छोटे ही हैं उतना खा नहीं पाते हैं। अगर इनको टिफ़िन में दे दो ना फिर पूरी यूनिफॉर्म ये गंदी कर लेते हैं, इसीलिए मैं ना लिक्विड चीज़ें नहीं देती हूँ, थोड़ा ड्राई चीज़ें ही देना पसंद करती हूँ। लिक्विड चीज़ें मैं इनको घर पे खिला देती हूँ। तो इनका टिफ़िन रेडी करके दिया पहले, देखिए तो अपना टिफ़िन रख रही है। उसके बाद इसकी चोटी वगैरह भी मैंने कर दी थी। करने के बाद मैं वापस से आ गई हूँ किचन में, और किचन में अपनी कर लेते हैं अभी जो मैं बता रही थी ना सांभर, मैं सांभर बनाने वाली हूँ, टिफ़िन सांभर जिसको बोलते हैं, तो वही आज मैं बनाने वाली हूँ। तो मैंने ले लिया चार मीडियम साइज़ के टमाटर, और रेशियो इसका ये रहेगा, अगर हम चार टमाटर ले रहे हैं तो दो हमें इसमें प्याज लेना है। अगर आप दो टमाटर ले रहे हैं फिर आप एक ही प्याज का इस्तेमाल कीजिएगा, नहीं तो फिर ज़्यादा हो जाएगा और फिर ना उसका टेस्ट अच्छा नहीं आएगा सांभर का। तो आप इसी इन चीज़ों का ध्यान रखोगे ना तो आपका जो सांभर है एकदम परफेक्ट बनेगा। तो मैं टमाटर को रफली ही काट लूँगी, रफली ही हमें काटना है क्योंकि पहले हमें इसको प्रेशर कुकर में पकाना है और उसके बाद हमें इसको पीसना है। तो इसीलिए मैं इनको रफली ही काट रही हूँ। प्याज भी मैंने रफली काटे हैं और टमाटर भी मैंने ऐसे ही रफली काट कर रेडी कर लिया, रफली चॉप कर लिया मतलब। और हाँ गाइज़, आपको वीडियो देखने के बाद थोड़ी भी अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, फ्रेम फैमिली फ्रेंड्स दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। आप कमेंट नहीं करते, कमेंट करने में कंजूसी करते हैं, तो प्लीज़ गाइज़ प्यारे प्यारे से कमेंट कीजिएगा, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि आपके कमेंट्स को पढ़ के ना मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए प्याज भी हमारी कट चुकी है। कटने के बाद क्या करेंगे, कुकर ले लेंगे और कुकर में इसको डाल देंगे। अभी एक दो चीज़ें और इसमें ऐड करेंगे, पर बाकी बनेगा ये टमाटर और प्याज से ही। तो देखिए टमाटर प्याज ले लिया, तो पहले हम इसमें डाल देंगे अपने टमाटर जो हमने कट करके रखे ना, टमाटर इसमें डाल देंगे और इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज जो हमने प्याज काट के रखी है। ये देखिए सारे टमाटर इसमें ऐड कर देंगे और उसके बाद इसमें ऐड कर देंगे अपनी प्याज। तो देखिए प्याज भी मैंने इसमें ऐड कर दी है। प्याज ऐड करने के बाद इसमें हम क्या करेंगे, दो तीन हरी मिर्ची डाल देंगे इसमें और दो से तीन कलियाँ डाल दी मैंने लहसुन की। आप लहसुन खाते हैं तो डाल दीजिएगा, नहीं खाते तो स्किप कर सकते हैं, बट लहसुन डालते तो बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और आधा छोटी चम्मच इसमें डाल दिया हल्दी पाउडर और थोड़ा सा डाल देंगे इसमें नमक और इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी और पानी डालकर इसको कुकर का ढक्कन लगाकर इसमें दो विसल आने तक इसको पका लेंगे। तो एक गिलास इसमें पानी ऐड करेंगे और पानी ऐड करने के बाद इसको पका लेंगे।
तो ये देखिए, मैंने इसको ढक्कन लगा दिया है, अभी गैस पे रख दूँगी और इसको चालू कर दूँगी। चालू कर दूँगी जब तक ये हमारे पक रहे हैं तो हम नीर डोसा बना लेते हैं इधर की साइड। सिद्ध डोसा भी इसको बोल सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। तो वही बैटर बचा हुआ था, कुछ इडलियाँ थी, मैंने पहले डीमोल्ड करके दे दी थी बच्चों को, फिर दो जो प्लेट थी वो मैंने बाद में डीमोल्ड की है। बाद में इन, इनको निकाल, जैसे कि मैं बता रही हूँ सुबह का busy routine है ना, तो सुबह के टाइम इतनी भाग दौड़ रहती है, बस बच्चों का टिफिन जैसे तैसे चला जाए, उसके बाद मैं इनके लंच की तैयारी करती हूँ। कभी कभी अगर सब्जी वगैरह बनती है तो साथ में भी कर लेती हूँ, नहीं तो फिर बाद में ही करना पड़ता है। तो इधर मैंने अपना नॉन स्टिक तवा चढ़ा दिया है और तवे पे डाल दिया थोड़ा सा ऑयल, थोड़ा सा टिश्यू पेपर निकाल लूँगी मैं और टिश्यू पेपर से क्लीन करके थोड़ा सा मोटा मोटा इसको फैला देंगे और सीध डोसा हमारा बन जाएगा। तो साथ के साथ मैं डोसे बनाती रहूँगी, उधर की साइड इसमें एक विसल आ जाएगी। तो ये देखिए फटाफट फटाफट से अपना अपने काम करते जा रहे हैं। और ये देखिए पूरा अच्छे से हमारा डोसा निकल रहा है ना, बहुत अच्छा ये सीध डोसा लगता है। मेरे घर में तो बहुत ज़्यादा चटनी से भी अच्छा खाया जाता है और सांभर के साथ तो ये मस्त जाता ही है। लेकिन मैं आज इसको लंच में पैक करूँगी इनके लिए। नाश्ते में तो आज ये इडली खाएंगे, लेकिन डोसा जो है मैं ये नीर डोसा इनको लंच में दे दूँगी। तो ये देखिए इधर की साइड ना कुकर का ढक्कन खोलते खोलते क्या हुआ कि इधर भी अपना काम चल रहा है, उधर भी अपना काम चल रहा है, सुबह सुबह की भागम भाग है। अब हम क्या करेंगे, जो टमाटर और प्याज हमने बॉईल किए थे ना, इनको थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। प्लेट में निकाल के पानी इसी में रहने देंगे, पानी से अलग इसको निकाल कर हमें ठंडा करना है, क्योंकि हमें इसको ब्लेंड करना है ना। ब्लेंड करेंगे तो अगर गरम गरम कर देंगे तो फिर पूरा खिल के पूरा सत्यानाश हो जाएगा किचन में भी। <laughs> लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा, आपको पूरा ये ठंडा कर देना है। देखिए ठंडा हो चुका है, मैं इसको ले आई हूँ किचन में और वापस से इसको ब्लेंड कर लेंगे। तो सारा ही मिश्रण ब्लेंड ब्लेंडिंग जार में डाल देंगे, मिक्सी के जार में, और इसको हल्का सा ब्लेंड कर लेंगे। ये बिल्कुल बहुत जल्दी पिस जाता है, ज़्यादा समय नहीं लगता, क्योंकि प्याज और टमाटर जो हमारे पके हुए हैं ना, इसलिए इसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है, बहुत जल्दी से पक जाता है। चलिए पीस लिया है, अब इसका तड़का गरम कर बना लेते हैं। तड़के में डाला है मैंने कढ़ाई में सरसों का तेल और उसमें डाल दिया एक छोटा चम्मच राई, थोड़ा सा कड़ी पत्ता। आपके पास साबुत मिर्च है ना तो वो भी इसमें ऐड कर दीजिएगा, मैं बाद में याद आया, मैं भूल गई सुबह के टाइम। और अभी जो ये मिश्रण था ना टमाटर और प्याज का, ये इसमें ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद क्या करेंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। चलाते हुए मिक्स करना, ये उछलता बहुत है क्योंकि पेस्ट है। देखिए, और उसके बाद इसमें थोड़ा सा मसाले ऐड करेंगे। मसाले में जाएगा थोड़ी सी लाल मिर्ची, लाल मिर्ची पाउडर इसमें ऐड कर दिया, और एक चम्मच जाएगा इसमें सांभर मसाला, और स्वाद अनुसार जाएगा नमक। नमक हिसाब से ऐड कीजिएगा क्योंकि हम टमाटर और प्याज के हिसाब का नमक इसमें पहले ही ऐड कर चुके हैं।
तो ऐड करने के बाद इसमें एक बॉयल आने देंगे और बॉयल आने के बाद क्या करेंगे, इमली का इसमें पानी डाल देंगे। इमली का पल्प भी आप ले सकते हैं, मैंने पहले बना के रख लिया था। तो एक चम, एक छोटी सी कटोरी या फिर चार चम्मच के करीब आप इसको बोल सकते। देखिए अभी ये पूरा पतला लग रहा है ना, इसको गाढ़ा करने के लिए हम एक चीज़ इसमें और ऐड करेंगे। इसमें बॉयल आ जाएगा तब वो चीज़ हम इसमें ऐड करेंगे। तो ये ले लिया मैंने एक चम्मच बेसन और इसमें डालेंगे थोड़ा पानी और पानी डाल के इसकी स्लरी सी बना लेंगे एक पूरी, बिल्कुल एकदम गुठलियों, गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए इसमें, पूरा गुठलियाँ एकदम ख़त्म हो जानी चाहिए। अगर गुठलियाँ रहेंगी तो फिर ये पूरा जम जाएगा। बहुत जल्दी से करके इसको मिक्स करना होता है, वरना तो क्या होगा बेसन एकदम बैठ जाएगा, फिर इसमें पकौड़े जैसा हो, इसमें बिल्कुल भी लम्स नहीं रहने चाहिए। इस तरीके से हमें ये जो सांभर है ना बनाकर रेडी करना है। बेसन इसलिए डाला है थोड़ा सा ये गाढ़ा बन आ जाए इसमें, और थोड़ा सा डाल देंगे। अगर आपको खट्टा मीठा सांभर पसंद हो तो इसमें थोड़ा सा गुड़ डाल दीजिएगा। अगर आप खट्टा खाना पसंद करते हो फिर आप इसमें नहीं डालिएगा। हल्का सा मेरे घर में मीठा टेस्ट पसंद किया जाता है, इसलिए मैंने इसमें गुड़ ऐड कर दिया और एक बॉयल लगाने के बाद इसको उतार लिया। देखिए अपनी प्लेटिंग कर लेते हैं। प्लेटिंग में रख दिया मैंने इडलियाँ और गर्मा गर्म इस पर ऊपर डाल देते हैं सांभर। तो आपने देखा कितनी जल्दी बिना दाल के भी हमारा सांभर बनकर रेडी हो गया। एकदम बिल्कुल दस से पंद्रह मिनट लगता है, ज़्यादा समय लगता ही नहीं है इसको बनाने। मैंने तो तीन चार चीज़ें बनाई। अगर आप सांभर और इडली ही बनाओगे तो दस से पंद्रह मिनट में बनकर रेडी हो जाएगा। तो मैंने देखिए बना दिया है और बनाने के बाद मैं क्या कर रही हूँ, अब इनको दे के आऊँगी और दे के आने के बाद जब तक ये नाश्ता करेंगे उसके बाद मैं इनकी लंच पैक कर दूँगी। तो कैसी लगी है सांभर की रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा, क्योंकि दाल भाई अरहर की दाल ना बहुत महंगी हो चुकी है, बहुत ज़्यादा महंगी हो रही हो रखी है। आप इंस्टेंट ऐसे डोसा बना वो बना सकते हैं सांभर, ना इसमें दाल भिगोने का झंझट है, ना आपको ज़्यादा सब्जियों का इसमें इस्तेमाल करना है, कुछ इसमें इस्तेमाल नहीं करना है, ये ऐसे ही बनकर रेडी हो जाता है। तो मैं उनको दे के आ गई हूँ, अभी इनका टिफ़िन पैक कर रही हूँ मैं। तो टिफ़िन में डाल दिया मैंने खट्टा मीठा सांभर, tamatar sambhar आप इसको बोल सकते हैं, और ये डाल दिया मूंगफली की चटनी और अपने रख दिए हैं इसमें सीध डोसा। तो ये देखिए फॉइल पेपर लगा लेती हूँ इसमें, क्योंकि नहीं तो फिर वो आपस में चिपक जाएंगे। बटर पेपर इसलिए नहीं लगाया ना, उसमें हल्का फुल्का चिपक ना जाए, इसीलिए मैंने इसमें फॉइल पेपर लगा लिया, क्योंकि ये तो ठंडे ही हैं, ठंडे करके। और मैं ना जब भी लंच में पैक करती हूँ तो ठंडा ही पैक करती हूँ, गर्म बिल्कुल भी नहीं पैक करती हूँ। तो ये चार डोसे मैंने रख दिए हैं इसमें, क्योंकि भाई ये लोग ना ऑफिस में शेयर करके खाते हैं, इसलिए थोड़ा सा मैं एक दो एक्स्ट्रा ही रख देती हूँ कि शेयर करके खाते हैं तो अच्छा रहता है, क्योंकि अकेले तो बंदा इतना खाता नहीं है, अकेले कहाँ खा पाता है, सबके साथ शेयर करके खाते हैं। चलिए मैं आपको दिखा रही थी, ये देखिए ऐसे पहले मैंने सोचा दिखा दे। चलिए जय श्री कृष्णा दोस्तों।